लोगसवा चुनाओ की तारीकों का एलान जो है वो आज election commission ने कर दिया है जिसका लंबे समय से जो है वो इंतजार किया जा रहा था और आज वो इंतजार जो है वो खत्म हो चुका है और लोगसवा चुनाओ जो है वो साथ चरणों में कराये जाएगा अगर हम चरणों की बात करें तो पहला चरण जो है वो 19 अपरेल फस्ट फेस यानि को 19 अपरेल को जो डेट अपोल जो है वो 19 अपरेल को होगा और अगर तीसरे फेस की बात करें तो तीसरा फेस जो है वो 7 मई 2024 यानि की Tuesday को होगा वहीं चौते फेस की अगर बात करें तो 13 मई 2024 सोंबार के दिन कराया जाएगा और अगर पाँचवे फेस की बात करें तो 20 मई 2024 सोंबार के दिन होगा वहीं छटे फेस की बात करें तो 25 माई 2024 शन्वार के दिन होगा और वहीं आखरी फेस आखरी फेस यानि की फेस 7 की बात करें तो 1 जून 2024 शन्वार के दिन कराये जाएगा तो इसका मतलब साफ है कि 7 चर्णों में चुनाओ 543 सीटें दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी जो भारत जो है वो साफ चर्णों में चुनाओ जो है वो 2024 लोगसवा एलेक्शन होने जा रहा है और डेट्स जो है तारीकें जो है वो एनौसमेंट हो चुका है और इससे भी बड़ी बात जो है अगर काउंटिंग की बात करें तो 4 जून को काउंटिंग जो है वो लोगसवा चुनाओ का पढ़ाम वो आएगा यानि कि 4 जून को हमें पता लगेगा कि किस के खाते में किस पार्टी के खाते में कितनी सीटें जाती हैं और अगला प्रधान मंतरी कौन बनेगा कैमरा परसन चंदन के साथ दिली सरदेश यादव यूस पॉइंट